आपने कहा कि हमारी माइक्स ऑफ कर दी जाती है, democracy does not exist. Rahul ji आंकड़े लेके आए हैं आज। आज आप पार्लियामेंट आए, आपके आंकड़े जो भारतीय जनता पार्टी आज बता रही है, इन आंकड़ों पे गौर फरमाएँ, अटेंडेंस शीट को देखें। राहुल जी का अटेंडेंस पार्लियामेंट में 52 परसेंटेज है, जबकि नेशनल एवरेज 79 प्रतिशत है। और स्टेट जहाँ से राहुल गांधी एमपी हैं, अर्थात केरल, केरल का औसत 84 परसेंटेज है। केरल के एमपी जो हैं वो 84 परसेंटेज पार्लियामेंट आते हैं, नेशनल एवरेज लगभग 80 प्रतिशत है और मात्र 52 परसेंटेज टाइम्स राहुल गांधी पार्लियामेंट आते हैं। अधिकांश समय तो विदेश में ही रहते हैं। और आप कहते हैं कि हमारे माइक ऑफ कर देते हैं। आपका अटेंडेंस ऑफ है साहब, माइक तो ऑन है। दूसरा आंकड़ा, participation in debates. Democracy, debates and discussion, they are the pillars of Indian constitution. अगर डेमोक्रेसी में डिबेट नहीं होगा, डिस्कशन नहीं होगा, तो डेमोक्रेसी का कोई मतलब नहीं है, कोई मायने नहीं है। डेमोक्रेसी की आत्मा डिबेट होती है और राहुल गांधी ने मात्र छह डिबेट्स में पार्टिसिपेट किया है अब तक इस सेशन में। इस सेशन में मतलब 2019 से। नेशनल एवरेज 41 का है और स्टेट एवरेज 68.2। केरल से जहाँ से वो एमपी है वायनाड, उस स्टेट का एवरेज 68.2 परसेंटेज है। कितने सवाल राहुल गांधी जी ने पूछे हैं? सवाल तो आप विदेश की भूमि में पूछते हैं, पार्लियामेंट में कितने सवाल पूछे हैं? राहुल गांधी ने 2019 से 2023 तक मात्र 92, बयानबे सवाल पूछे हैं, जबकि नेशनल एवरेज एक सौ तिरसठ, 163 की है और स्टेट एवरेज केरल का एवरेज 216, 216 की है। आप सवाल पूछते नहीं है because you don't have questions. एक ही टेप रिकॉर्डर है आपके पास, वही हर जगह चलाते हैं। आप डिबेट में, डिस्कशन में भाग लेते नहीं है because you have nothing to debate. You don't participate in the parliament. आपकी अटेंडेंस यहाँ सबसे कम है because you feel that unfortunately, quote unquote, unfortunately you are a member of parliament. वो तो एक बगल में जयराम रमेश बैठे रहते हैं जो कान में बोलते रहते हैं, वरना उनके मुख से तो सत्य निकल ही गया था कि unfortunately I am a member of parliament, fortunately I love travelling. Fortunately वो एक फॉरेन कंट्री के टूरिस्ट के रूप में देखे जाते हैं। उनको अगर बोला जाए कि सबसे बड़ा फॉर्च्यून क्या है, तो सबसे बड़ा फॉर्च्यून वो कहेंगे हिंदुस्तान के विरोध में विदेश में बोलना, ये सबसे बड़ा फॉर्च्यून है। And unfortunately I am a member of parliament. तो स्वाभाविक रूप से ये आंकड़े राहुल गांधी जी के हैं और विदेश की भूमि में जाकर मीर जाफर के काम करने वाले शहजादे राहुल गांधी जी से We don't request, not as BJP, but Hindustan के एक साधारण जनता के रूप में ये आदेश देते हैं, ये डिमांड करते हैं कि you have to apologise. आपको माफी मांगना ही चाहिए और मांगना ही पड़ेगा, क्योंकि आपने हिंदुस्तान को अपमानित किया है, हिंदुस्तान को बदनाम करने का काम किया है और ये अधिकार आपको हिंदुस्तान की जनता ने नहीं दिया है।